डाकघर की कई ऐसी स्कीम है जिनमें निवेश करने पर ग्राहकों को बहुत अधिक रिटर्न मिल जाता है, लेकिन बस दिक्कत इस जगह होती है कि लोगों को उन स्कीम के बारे में जानकारी नहीं होती है। बिना जानकारी के वे निवेश सही जगह पर नहीं कर पाते हैं और इसलिए उनको रिटर्न भी अधिक नहीं मिलता है। आज के इस आर्टिकल में आपकी ऐसी समस्या का संधान हम लेकर आए हैं। यहाँ आपको डाकघर की पांच ऐसी स्कीम के बारे में बताने वाले हैं जिनमें निवेश करने के बाद आपको लाखों में रिटर्न मिलने वाला है। चलिए जानते हैं डाकघर की कौन कौन सी स्कीम में निवेश करने पर आपको अधिक रिटर्न मिलता है। डाकघर की किसान विकास पात्र योजना। डाकघर के द्वारा चलाई जाकासी किसान विकास पात्र योजना में निवेश का बहुत ही बेहतरीन विकल्प लोगों को मिलता है। इस योजना में निवेश करने पर डाकघर की तरफ से आपके पैसे को केवल 120 महीने में डबल करके आपको दिया जाता है। डाकघर की इस स्कीम में अगर आपने पचास हजार रुपये का निवेश किया है तो आपको 120 महीने के बाद में सीधे सीधे एक लाख रुपए मिल जाते हैं। डाकघर की monthly income scheme, post office MIS scheme. डाकघर की ये स्कीम भी इस समय धमाल कर रही है क्योंकि इस स्कीम में आप अपनी पत्नी के साथ में भी जॉइंट खाता खोलकर हर महीने पेंशन का लाभ प्राप्त कर सकते हैं। डाकघर की इस स्कीम में आपको हर महीने सात दशमलव एक शून्य फीसदी के हिसाब से रिटर्न दिया जाता है। अगर आप सिंगल खाता खोलकर निवेश करते हैं तो आपको अधिकतम 9 लाख के निवेश की अनुमति होती है, लेकिन अगर आप अपनी पत्नी के साथ में मिलकर जॉइंट खाता खोलते हैं तो आपको डाकघर की तरफ से 15 लाख रुपए तक का निवेश करने की अनुमति मिल जाती है और इसमें आपको हर महीने अधिक पेंशन का लाभ मिल जाता है। डाकघर की national certificate scheme, post office NCS scheme. डाकघर की नेशनल सर्टिफिकेट स्कीम में भी ग्राहकों को निवेश करने पर बहुत अधिक कमाई होती है। इस स्कीम में आपको रिटर्न के दौरान काफी मोटा पैसा हाथ में आता है। डाकघर की तरफ से ग्राहकों को इस स्कीम में निवेश करने पर सात दशमलव सात फीसदी की दर से ब्याज दिया जाता है, जो कि काफी अधिक है। डाकघर की सुकन्या समृद्धि योजना, post office SSY scheme. डाकघर की सुकन्या समृद्धि योजना के बारे में तो आज के समय में सभी लोग जानते हैं क्योंकि इस स्कीम ने बेटियों के भविष्य को बदलने का काम किया है। इस स्कीम में निवेश करने पर बेटियों को आठ फीसदी के हिसाब से सरकार की तरफ से ब्याज दिया जाता है। इस स्कीम में हर साल दो सौ पचास रुपये से लेकर एक दशमलव पाँच लाख रुपए तक का निवेश करने अच्छा खासा लाभ प्राप्त कर सकते हैं। डाकघर की वरिष्ठ नागरिक बचत योजना की वरिष्ठ नागरिक बचत योजना, post office SCS scheme, देश के वरिष्ठ नागरिकों के लिए चलाई गई एक बहुत ही बेहतरीन स्कीम है जिसमें निवेश करने बहुत अधिक लाभ मिल जाता है। इस स्कीम में वरिष्ठ नागरिकों को सरकार की तरफ से आठ फीसदी के हिसाब से ब्याज दिया जाता है। अधिक निवेश की सीमा इस स्कीम में तीस लाख रुपए रखी गई है। तो ये थी डाकघर में निवेश करने की पांच ऐसी स्कीम जिनमें आप अपना निवेश करके अच्छा खासा पैसा कमाई कर सकते हैं।